नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
देवघर रोपवे हादसा और लोहरदगा घटना में मृतकों के आश्रितों को पाँच पाँच लाख के मुआवजा। सीएम Hemant सोरेन ने देवघर स्थित त्रिकूट रोपवे हादसा और लोहरदगा में रामनवमी शोभा यात्रा के दौरान हिंसक झड़प में मृतकों के आश्रितों को मुआवजा देने की घोषणा की है। दोनों हादसों में मृतक के आश्रितों को राज्य सरकार पाँच पाँच लाख रुपए मुआवजा राशि देगी। यह निर्णय उच्च स्तरीय बैठक में लिया गया। साथ ही दोनों घटनाओं में घायल हुए लोगों का इलाज राज्य सरकार कराएगी, इसके लिए अधिकारियों को निर्देश भी दिया गया है। बता दें, मंगलवार को बरहेट से लौटने के बाद सीएम श्री सोरेन ने मुख्यमंत्री आवासीय कार्यालय में दोनों घटनाओं को लेकर उच्च स्तरीय बैठक की। Jharkhand मौसम विभाग ने बुधवार और गुरुवार को राज्य के उत्तर पश्चिम एवं मध्य भाग में कहीं कहीं लू चलने को लेकर येलो अलर्ट जारी किया है। वहीं बढ़ते पारे की वजह से फसलों और सब्जियों को भी होने वाले नुकसान से बचाने के लिए मौसम केंद्र ने एडवाइजरी जारी की है। मौसम पूर्वानुमान में बताया है कि बुधवार को गढ़वा, मेदिनीनगर, चतरा का अधिकतम तापमान चौवालीस से पैंतालीस डिग्री सेल्सियस के बीच रह सकता है। वहीं लातेहार, हजारीबाग, लोहरदगा और कोडरमा जिला का तापमान बयालीस से तैंतालीस डिग्री सेल्सियस और राज्य के शेष भाग एवं जिला में तापमान अड़तीस से इकतालीस डिग्री सेल्सियस के बीच रहने के आसार हैं। Jharkhand के सात जिलों में बिजली संकट। चंद्रपुरा थर्मल पावर स्टेशन में एक जनरेशन यूनिट में तकनीकी खराबी आने के कारण डीवीसी कमांड एरिया में बिजली संकट उत्पन्न हो गई है। डीवीसी ने अपने कमांड एरिया में स्थित गिरिडीह समेत सात जिलों में बिजली की भारी कटौती कर दी है। सामान्य स्थिति में डीवीसी कमांड एरिया में डीवीसी 550 मेगावाट बिजली की आपूर्ति कर रहा था, लेकिन अब राज्य सरकार को सूचित किया गया है कि वह दो सौ बयासी मेगावाट ही बिजली दे सकेगा। फलस्वरूप गिरिडीह समेत धनबाद, बोकारो, हजारीबाग, चतरा, रामगढ़ और कोडरमा में बिजली संकट गहरा गया है। त्रिकुट दुर्घटना में रोलर खराब होने से एक ट्रॉली अन्य से टकराई। Jharkhand पुलिस मुख्यालय तक जो प्रारंभिक सूचना पहुँची है उसके अनुसार त्रिकुट रोपवे दुर्घटना के पीछे रोलर में खराबी आना है। सूचना आई है कि एक रोलर खराब हुआ जिससे एक ट्रॉली अन्य से जाकर टकरा गई, जिससे इतना बड़ा हादसा हो गया। रस्सी मजबूत थी। रोप को गत माह मार्च महीने में ही बेहतर का प्रमाण पत्र मिला था। हालाँकि यह हादसा क्यों व कैसे हुआ इसकी जानकारी पूरी तरह से सामने आएगी जब इसकी विधिवत उच्च स्तरीय जांच होगी। पीएम आवास योजना के लिए कागजी प्रक्रिया होगी सरल। प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए अब कागजी प्रक्रिया को सरल बनाकर लाभुकों को शीघ्र बकाया राशि का भुगतान किया जाएगा। किसी वार्ड में योजना का फॉर्म भरवाना या निरीक्षण करना हो तो इसके लिए लोग पार्षद को सूचित करेंगे। Ranchi नगर निगम सभागार में मंगलवार को मेयर आशा लाकड़ा की अध्यक्षता में हुई पीएमएवाई शहरी के बेहतर क्रियान्वयन कार्यशाला में यह निर्णय लिया गया।
लातेहार में नक्सलियों के बिछाए आईडी की चपेट में महिला। लातेहार सदर थाना क्षेत्र के तरवाडीह पंचायत स्थित कुडपनी गांव के जंगल में पुलिस को टारगेट कर नक्सलियों द्वारा बिछाए गए आईडी की चपेट में एक महिला आ गई। बता दें, विस्फोट से महिला का एक पैर उड़ गया है। तत्काल इलाज के लिए सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां चिकित्सकों ने प्राथमिक इलाज कर उसे Ranchi के रिम्स रेफर कर दिया। घायल महिला की पहचान नरेशगढ़ गांव निवासी राजू खेरवार की पत्नी ललिता देवी 27 वर्षीय के रूप में हुई है। हजारीबाग में दूसरे दिन भी निकली रामनवमी शोभा यात्रा। हजारीबाग जिला में रामनवमी, विजयादशमी और एकादशी की शोभा यात्रा निकाली गई। यह जुलूस 24 घंटे तक सड़कों पर रहा। वहीं सांसद और विधायकों ने भी करतब दिखाए। इस दौरान आकर्षक झांकी में निकाले गए जुलूस मंगलवार की देर शाम खत्म हुई। इस दौरान पुलिस प्रशासन की मुस्तैदी काफी देखी गई। बता दें, हजारीबाग शहर में 11 अप्रैल की रात 10 बजे से शोभा यात्रा निकाली गई। यह जुलूस 12 अप्रैल के दिन भर और देर रात तक सड़कों पर ही रहा। पीड़ित परिवारों से मिलने जा रहे रघुवर दास को प्रशासन ने गांव जाने से रोका। पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास लोहरदगा के हिरही भोक्ता बगीचा इलाके में रामनवमी के दौरान घटी घटना के बाद पीड़ित परिवार से मिलने लोहरदगा पहुंचे, लेकिन जिला प्रशासन ने सुरक्षा का हवाला देते हुए प्रभावित गांव जाने से उन्हें रोक दिया। लोहरदगा में बातचीत करते हुए पूर्व सीएम श्री दास ने कहा कि यह घटना सुनियोजित साजिश के तहत अंजाम दिया गया। यहाँ का सौहार्द बिगाड़ने का लगातार प्रयास किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि हर पर्व त्योहार के अवसर पर शरारती तत्व माहौल बिगाड़ने में जुट जाता है। देवघर एयरपोर्ट से जल्द शुरू होगी उड़ान। देवघर एयरपोर्ट को director general of civil aviation से लाइसेंस मिल गया है। इसके साथ ही अब जल्द ही यहां से घरेलू उड़ान शुरू हो सकेगी। वहीं देवघर एयरपोर्ट के उद्घाटन की तिथि की घोषणा अब किसी दिन भी कर दी जाएगी। बता दें, डीजीसीए से मिला लाइसेंस एयरोड्रम को नियमित रूप से लैंडिंग और टेक ओवर के नियमित स्थान के रूप में इस्तेमाल करने के लिए अधिकृत किया गया है। लोहरदगा रामनवमी हिंसक झड़प पर बोले वित्त मंत्री। Jharkhand के लोहरदगा जिले में रामनवमी शोभा यात्रा के दौरान सदर थाना क्षेत्र के हिरही भोक्ता बगीचा में हुए पथराव और आगजनी की घटना के बाद स्थिति का जायजा लेने वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव लोहरदगा पहुंचे। बता दें, परिसदन भवन में उन्होंने बातचीत करते हुए कहा कि भोक्ता बगीचा में घटी घटना दुर्भाग्यपूर्ण है। राज्य में सेकुलर सरकार है, यहाँ सभी जगह शांति है। कुछ शरारती तत्वों द्वारा इस तरह की घटना को अंजाम दिया गया है। यह कुछ शरारती तत्वों द्वारा साजिश के तहत इस घटना को अंजाम दिया गया है। दोषियों को चिन्हित कर कार्रवाई की जाएगी।
मंडा पर्व शुरू, भगवान शिव पार्वती की आराधना होती है। झारखंडी संस्कृति का एक विभिन्न अंग है मंडा पर्व। इसे चड़क पूजा, शिव पूजा, भोक्ता पर्व, विशु पर्व जैसे नामों से भी जाना जाता है। अलग अलग जगहों पर विभिन्न दिनों में लगभग एक माह तक इस पर्व को मनाने का प्रचलन है। वैसे तो यह मूलतः आदिवासियों, आदिम जनजातियों एवं कुर्मी जनजातियों का पर्व है। देवघर रोपवे हादसा, छियालीस लोगों की बची जान, सीएम बोले होगी कार्रवाई। देवघर स्थित त्रिकुट रोपवे हादसे का रेस्क्यू ऑपरेशन खत्म हो गया है। छियालीस घंटे तक चले इस रेस्क्यू ऑपरेशन में छियालीस लोगों की जान बचाई गई, वहीं तीन लोगों की मौत इस हादसे में हुई। इस मामले को सीएम श्री सोरेन ने गंभीरता से लेते हुए उच्च स्तरीय जांच कराने और दोषियों पर कड़ी कार्रवाई की बात कही। साथ ही हताहत होने वाले लोगों की मदद के लिए जल्द ही निर्णय लेने की बात कही है। रामगढ़ में महुआ चुनने गई महिला को हाथी ने पटक कर मार डाला। Jharkhand के रामगढ़ जिले के कुजू ओपी क्षेत्र अंतर्गत बड़की डुंडी में मंगलवार की अहले सुबह महुआ चुनने गई महिला को हाथी ने पटक कर मार डाला। इस दौरान कई अन्य महिलाएं भागकर किसी तरह अपना जान बचाई। सूचना मिलते ही ग्रामीण और वनकर्मी मौके पर पहुंचे। इस दौरान वनकर्मी ने तत्काल सहायता राशि दी। इसके बाद शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया। जेपीएससी सिविल सेवा परीक्षा से होगी श्रम अधीक्षकों की नियुक्ति। राज्य सरकार के श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग में तीन संवर्ग के पदों पर नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। विभाग ने इसके लिए दो अलग अलग नियुक्ति नियमावलियां गठित कर दी है। इनमें Jharkhand श्रम सेवा तथा Jharkhand श्रम सेवा तकनीकी नियुक्ति नियमावली शामिल है। विभाग ने दोनों नियमावलियों का संकल्प जारी कर दिया है। Jharkhand श्रम सेवा नियुक्ति नियमावली के तहत श्रम अधीक्षकों के पचहत्तर प्रतिशत पद Jharkhand लोक सेवा आयोग की संयुक्त सिविल सेवा प्रतियोगिता से भरे जाएंगे। Ranchi डाकघर से एक करोड़ से अधिक की हेराफेरी। Ranchi के अरगोड़ा थाना क्षेत्र स्थित डाकघर की कडरू शाखा के पोस्टमास्टर अजय कुमार पर धोखाधड़ी कर एक करोड़ रुपए से अधिक राशि की हेराफेरी के आरोप की पुष्टि के बाद पुलिस मुख्यालय ने राज्य सरकार से सीबीआई जांच की अनुशंसा की है। इस मामले में अरगोड़ा थाना में 6 नवंबर 2020 को प्राथमिकी दर्ज हुई थी। आरोपित पोस्टमास्टर अजय कुमार सिंह पर आरोप है कि उन्होंने बचत खाते से फर्जी जमा व निकासी के माध्यम से एक करोड़ उन्नीस हज़ार दो सौ चौदह रुपये की निकासी कर ली है। पलामू में एक लाख पैंतीस हजार विद्यार्थी के पास ड्रेस नहीं। सरकार और शिक्षा विभाग की उदासीनता व बैंकों पर ढीली प्रशासनिक पकड़ से सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले गरीब विद्यार्थी योजनाओं से वंचित हो रहे हैं। इसी कड़ी में पलामू जिला के सरकारी विद्यालयों में अध्ययनरत एक लाख पैंतीस हजार नौ विद्यार्थी इस बार स्कूल ड्रेस की सुविधा से सीधे वंचित हो गए। जानकारी के अनुसार पलामू जिले में वर्ग एक से आठ में तीन लाख सात हजार दो सौ बारह विद्यार्थी अध्ययनरत है। इनमें एक लाख पैंतालीस हजार तीन सौ साठ छात्र छात्राओं का बैंक खाता नहीं खुला है।
रोपवे दुर्घटना पर हाई कोर्ट ने लिया स्वतः संज्ञान। देवघर में त्रिकूट पर्वत रोपवे दुर्घटना को Jharkhand हाई कोर्ट ने गंभीरता से लिया है। मंगलवार को चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की खंडपीठ ने मामले में स्वतः संज्ञान लेते हुए राज्य सरकार से जवाब मांगा है। अदालत ने कहा है कि कुछ अखबारों में वर्ष 2009 में तकनीकी गड़बड़ी होने की बात कही गई, इसके बाद भी सबक नहीं लिया गया और दोबारा घटना हो गई है। इस मामले की अगली सुनवाई 25 अप्रैल को होगी। सरकारी स्कूलों की स्थिति सुधारने के लिए अधिकारी जाएँ स्कूल। Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के अधिकारियों से कहा है कि वे सिर्फ अपने कार्यालय में बैठकर कार्य नहीं करें। सरकारी स्कूलों की स्थिति सुधारनी है तो वे स्कूलों का दौरा करें। इस दौरान बच्चों का मनोबल बढ़ाए और अभिभावकों में इच्छा शक्ति लाने का प्रयास करें। मंत्री मंगलवार को स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा बच्चों के शैक्षणिक नुकसान की भरपाई को लेकर आयोजित दो दिवसीय कार्यशाला के उद्घाटन सत्र को संबोधित कर रहे थे। उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान के लिए बना खतियानी झारखंडी मोर्चा के महासचिव गीता श्री ने छोड़ा पद। उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान को स्थानीयता का आधार बनाने समेत अन्य ज्वलंत मुद्दों को लेकर आनन फानन में गठित खतियानी झारखंडी मोर्चा गठन के बहत्तर घंटे बाद ही दरकने लगा है। मोर्चा की महासचिव गीता श्री उरांव ने पद छोड़ने की घोषणा की है। वह मंगलवार को आगे की रणनीति साझा करी। उरांव राज्य सरकार की पूर्व मंत्री है और हाल ही में उन्होंने कांग्रेस छोड़ने की घोषणा की थी। Jharkhand में 16 और 17 को गर्जन के साथ बारिश। मौसम वैज्ञानिक केंद्र Ranchi के वैज्ञानिकों ने बताया है कि उत्तर पूर्वी और दक्षिणी पूर्वी भाग के कई जिलों में 13 और 14 अप्रैल को आंशिक बादल छाए रहने की संभावना है। साथ ही गर्जन के साथ बारिश की संभावना है। वहीं 16 और 17 अप्रैल को Jharkhand के उत्तर भाग में कहीं-कहीं आंशिक बादल छाए रहने के साथ गर्जन और हल्की बारिश भी हो सकती है। हालाँकि मौसम विभाग ने येलो अलर्ट भी जारी किया है। अगले दो से तीन दिनों में राज्य के कई जिलों में फिलहाल लोगों को गर्मी से राहत नहीं मिलेगी। धन्यवाद।